Dear students, welcome to Gate Smashers. इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं टाइप्स ऑफ फंक्शंस और सबसे पहले हम लोग बात करेंगे One to One Function की, जिसको हम Injective function भी बोलते हैं या फिर हम उसको इंजेक्शन भी बोलते हैं। तो इसको समझने के लिए मैं विद एग्जांपल आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक आपने नहीं किया, और अगर कर भी दिया है तो और डिवाइसेस से सब्सक्राइब करवा सकते हो शेयर करके, सब्सक्राइबर्स बहुत जरूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। One to One Function की पहले डेफिनेशन देख लो। A function f from a set A to a set B is one to one if no two elements in A are mapped to same element in B. तो डेफिनेशन से तो थोड़ा वो समझ आ रहा होगा। मैं अब एग्जांपल से आपको बताता हूं कि लेट से मेरे पास यहां पे एक सेट है A जिसके अंदर एलिमेंट है 1 2 3, एक सेट है मेरे पास लेट से B जिसके अंदर एलिमेंट्स हैं A B C, ठीक है। अब यहां पे सबसे पहले अगर हम बात करें तो मेरे को पता है कि यार One to One है तो फंक्शन ही, तो फंक्शन के लिए क्या प्रॉपर्टी होती है कि ए के अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारों के लिए कोई ना कोई मैपिंग होनी चाहिए बी के अंदर। मतलब let's say अगर मैंने इसके लिए मैपिंग ऐसे बना दी, इसके लिए मैंने ये बना दी, इसके लिए मैंने ये बना दी, कैसे भी आप बना सकते हो मैपिंग, लेकिन ध्यान में क्या रखना है कि इस तरीके से नहीं होना चाहिए कि वन के लिए ए भी मैपिंग है और वन के लिए बी भी मैपिंग है। मतलब इस तरफ से मल्टीपल मैपिंग जो है वो नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा होता है तो ये तो फंक्शन भी नहीं है, ये तो फंक्शन भी नहीं है। तो यहां पे यूनिक मैपिंग का फंडा आपको पता लग ही गया। अब यहां पे One to One के लिए क्या कंडीशन है? One to One कहता है कि no two elements in A are mapped to same element in B. मतलब कहने का कि let's see अगर वन के लिए मैंने ए मैपिंग कर दी, इसके बाद मैंने किया क्या, टू के लिए भी मैंने ए मैपिंग कर दी। फंक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो कर सकते हैं, मतलब वन के लिए ए मैपिंग कर दी, टू के लिए भी ए मैपिंग कर दी, फंक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ठीक है, लेकिन One to One के लिए ठीक नहीं है। One to One कहता है कि वन के लिए अगर ए मैपिंग है तो टू के लिए बी कर सकते हो, सी कर सकते हो, ए मैपिंग जो है वो नहीं होनी चाहिए। No two elements in A are mapped to same, same element in B. This is the definition of a One to One. तो आपको अगर इस तरीके से दे दिया जाए, let's say 1 2 3, तीन एलिमेंट्स हैं और एक तरफ मेरे पास लेट से ए और बी एलिमेंट है, तो अगर मुझे इसको One to One बनाना है तो क्या मैं इसको One to One बना सकता हूं? देख लेते हैं। जैसे वन के लिए अगर मैंने ए को मैप कर दिया, अब टू के लिए मैं ए को मैप कर सकता हूं? नहीं, गलत हो जाएगा क्योंकि no two elements same mapping. तो मैं टू के लिए क्या करूंगा, फिर बी को ही मैप कर सकता हूं और कोई चॉइस ही नहीं है। अब थ्री के लिए मैप कैसे करूंगा? थ्री के लिए मैप।
या तो मैं ए को कर सकता हूं या बी को कर सकता हूं। तो फंक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से तो चल जाता अगर मैं थ्री को ए से मैप कर देता या बी से, लेकिन वन टू वन कहता है कि no two have same, no two have same. तो यार फिर थ्री के लिए तो कोई ऑप्शन ही नहीं बची क्योंकि यहाँ पे कोई और एलिमेंट ही नहीं है। तो यानी यहां से आपको एक चीज पता लग रही है कि अगर मेरा ए सेट है और बी सेट है, अगर ए सेट के अंदर एक्स नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, बी सेट के अंदर वाई नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, या तो एक्स और वाई क्या होने चाहिए बराबर, या फिर y की वैल्यू x से ज्यादा बड़ी होनी चाहिए। मतलब आप इसको इस तरीके से डिनोट कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अगर लेट्स से इसके अंदर वन टू थ्री एलिमेंट्स हैं, ठीक है, इसके अंदर ए बी सी एलिमेंट है, तो आप क्या कर सकते हो, सिंपल वन टू वन। वैसे तो उल्टा पुल्टा भी कर सकते हो, बट नॉर्मल मैं इस तरीके से आपको दिखा दी। या फिर लेट्स से वन टू थ्री एलिमेंट्स है, उसके अंदर ए बी सी डी ज्यादा है, तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, आपने इसको इससे कर दिया, इसको इससे कर दिया, इसको इससे कर दिया, डी रह गया, कोई बात नहीं यार, बी के अंदर तो जो मर्जी रह जाए, इस वाले सेट में तो रह जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहां पे नहीं कोई रहना चाहिए। तो यहां पे ना तो मैंने कोई रहने दिया, ना मैंने टू के लिए सेम मैपिंग की, तो ये फंक्शन भी है, वन टू वन फंक्शन भी है। तो आप कह सकते हो कि x की वैल्यू या तो y के बराबर हो, या आप सिंपल कह सकते हो x must be less than equal to y, तब जाके ये वन टू वन फंक्शन बनेगा। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे how many one to one functions are possible, कितने वन टू वन फंक्शंस बनेंगे उसको मैं सिंपल से एग्जांपल से आपको बताता हूं कि लेट से मेरे पास एक सेट है ए, दूसरा सेट है मेरे पास बी। ए के अंदर लेट से वन टू थ्री एलिमेंट्स हैं, इसके अंदर ए बी सी डी चार एलिमेंट्स हैं, ठीक है। अब यहां पे क्या कहता है यार मेरा वन टू वन फंक्शन क्या कहता है कि वन के लिए मेरे पास कितनी चॉइसेस है। जब भी हम फॉर्मूला कैलकुलेट करते हैं तो हमें ये चेक करना है यार कितनी चॉइसेस हैं, जैसे हमने पहले वाली वीडियोस में डिस्कस किया। अब वन के लिए कितनी चॉइसेस हैं, वन टू वन फंक्शन बनाना है, अकेला फंक्शन नहीं, अकेले फंक्शन में तो हर एक के लिए चार चार चॉइसेस हो जाती है, आपका काम खत्म था। लेकिन यहां पे वन के लिए मेरे पास चार चॉइसेस हैं, मैं किसी के साथ भी मैप कर सकता हूं। लेट से अगर मैंने इसके साथ मैप कर दिया, मतलब मेरे पास टोटल चॉइसेस स्टार्टिंग में चार थी, वन के लिए फोर चॉइसेस थी। लेट से मैंने ए के साथ मैप कर दिया फॉर एग्जाम्पल, अब टू के लिए कितनी चॉइसेस बची? अब आपको पता है कि यार टू को आप ए के साथ तो मैप कर नहीं सकते, no two having same mapping, तो यानी टू के लिए कितनी चॉइसेस बची? तीन। थ्री के लिए कितनी चॉइसेस बची? टू। तो आपको कहानी यहाँ पे समझ आ रही होगी कि किस तरीके से फंक्शन वर्क कर रहा है। लेट से एक और एग्जांपल ले लो, मेरे पास यहाँ पे वन टू थ्री, यहाँ पे मेरे पास है ए बी सी। तो अब देखो यहाँ पे वन के लिए कितनी चॉइसेस है स्टार्टिंग में, आप किसी के साथ भी मैप कर सकते हो, थ्री चॉइसेस हैं।
अगर लेट्स से आपने इसको बी के साथ मैप कर दिया, अब टू के लिए कितनी चॉइसेस हैं? अब आप बी से तो मैप कर नहीं सकते, या तो ए से या सी से, यानी टू चॉइसेस हैं। थ्री के लिए अगर लेट्स से मैंने टू को ए से मैप कर दिया तो ऑब्वियसली थ्री के लिए एक ही चॉइस है, दैट इज सी। तो यानी कितनी चॉइसेस हमारी बन रही है, three into two into one, यहाँ पे आप कह सकते हो four into three into two. तो ये आपको अब जनरलाइज वे में लिखना है, तो आप सिंपल कह सकते हो कि अगर लेट्स से मेरा सेट ए है जिसके अंदर एक्स नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, एक सेट बी है जिसके अंदर y नंबर ऑफ एलिमेंट्स है, तो आपको फर्स्ट एलिमेंट के लिए x, मतलब इस ए के अंदर जो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं x, total number of elements कितने हैं x, और इसके अंदर टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं y। सेट तो ए और बी के नाम से, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना। X जो है वो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स है इसके अंदर और y total number of elements है इसके अंदर। अब देखो पहले एलिमेंट के लिए, ए के पहले एलिमेंट के लिए कितनी चॉइसेस है मेरे पास, सारी की सारी है, मतलब y नंबर ऑफ चॉइसेस है। एक अगर मैंने फिल कर दिया तो नेक्स्ट एलिमेंट के लिए कितनी चॉइसेस बची, y minus one, getting the point. Next के लिए y minus two, y minus three, तो इस तरीके से आपका y minus x minus one choices बची। तो ये आपके पास इस तरीके से फार्मूला जो है वो डिराइव कर सकते हो। ये आपके पास टोटल जो है वो आप कह सकते हो कि ये सीरीज आपकी बन जाएगी, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, y p x, that is a permutation. तो अब आपको कोई भी क्वेश्चन आता है कि लेट्स से अगर इसी में ही पूछ लें आपको वन टू थ्री एलिमेंट्स है, यहाँ पे फोर एलिमेंट्स है, तो आप क्या कह सकते हो फोर पी एक्स या फोर पी एक्स की वैल्यू कितनी है थ्री, तो four p three. This is how you have to write the formula. तो ये फार्मूलाज और ये सारे पॉइंट्स जो हैं वो आपको याद रखने हैं, क्योंकि कई बार एग्जाम में आपको इस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो आते ही आते हैं। Thank you.